IPL 2022 के लिए तैयारियाँ जोरों शोरों से चल रही हैं। अगले साल फरवरी में होने वाले मेगा ऑक्शन से पहले पुरानी आठ टीमों ने अपने मनपसंद खिलाड़ियों को रिटेन कर लिया है और दो नई टीम अहमदाबाद और लखनऊ भी बहुत जल्द बाकी बचे हुए खिलाड़ियों में से तीन तीन खिलाड़ियों को अपनी टीम में शामिल कर लेंगे, जिसके बाद सभी दस फ्रेंचाइजी टीमें ऑक्शन की जंग जीतने संभवतः बारह फरवरी को बेंगलुरु में इकट्ठा होंगी और वहाँ अपने पसंदीदा खिलाड़ियों के ऊपर बड़ी बड़ी बोलियाँ लगाती हुई दिखेंगी। उस दिन जहाँ हर टीम अपने सेट प्लान के साथ ऑक्शन टेबल पर उतरेगी, वहीं पर पाँच बार की डिफेंडिंग चैंपियंस मुंबई इंडियंस के लिए वापस से अपने पुराने कोर को खड़ा करना एक बड़ा चैलेंज रहने वाला है, क्योंकि फ्रेंचाइजी के मौजूदा पर्स को ध्यान में रखा जाए तो मुंबई शायद ही अपने रिलीज किए गए खिलाड़ियों को दोबारा से नीलामी में खरीद पाए। ऐसे में आखिर इस बड़े नीलामी में मुंबई इंडियंस जैसी दिग्गज फ्रेंचाइजी किन खिलाड़ियों के ऊपर अपना दांव खेल सकती है, हम इस रिपोर्ट के ज़रिए देंगे आपको सभी जानकारी। आईपीएल 2022 में दो नई टीमों के जुड़ने से इस बार का ऑक्शन पहले से ज़्यादा मज़ेदार रहने वाला है, क्योंकि अभी तक सिर्फ़ सत्ताईस खिलाड़ी ही मेगा ऑक्शन से पहले रिटेन हुए हैं, जबकि अगर लखनऊ और अहमदाबाद मिलकर छह खिलाड़ी भी अपने साथ जोड़ लेते हैं, फिर भी ऑक्शन टेबल पर कई ऐसे बड़े नाम देखने को मिलेंगे, जिसके पीछे छोटी से लेकर बड़ी फ्रेंचाइजी तक करोड़ों रुपए खर्च करने के लिए तैयार बैठी होंगी। पाँच बार की डिफेंडिंग चैंपियंस मुंबई इंडियंस भी कई बड़े खिलाड़ियों पर करोड़ों की बोली लगा सकती है और उन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकती है। आपको बता दें, जहाँ फ़िलहाल मुंबई इंडियंस ने मेगा ऑक्शन से पहले अपने कप्तान रोहित शर्मा, वेस्टइंडीज के दिग्गज कप्तान कायरन पोलार्ड, टीम के उभरते हुए बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव और मौजूदा समय के सबसे खतरनाक गेंदबाज जसप्रीत बुमराह को अपने साथ बनाए रखा है। लेकिन कई ऐसे खिलाड़ियों को रिलीज़ कर दिया है जिन्हें वापस से नीलामी में खरीदना काफ़ी मुश्किल होगा, क्योंकि कई खिलाड़ी या तो नीलामी में काफ़ी महँगे दामों में बिक जाएँगे, वहीं कुछ एक खिलाड़ी के दो नई फ्रेंचाइजी में शामिल होने की खबरें चल रही हैं। इनमें पांड्या ब्रदर्स और ईशान किशन के नाम काफ़ी चर्चा में चल रहे हैं, जिन्हें लखनऊ और अहमदाबाद अपनी टीमों में शामिल कर सकते हैं। ऐसे में मुंबई इंडियंस अपने कई मैच विनर खिलाड़ियों को गंवा देगा और फिर नीलामी में उन्हें कुछ एक ऐसे खिलाड़ी चुनने होंगे जिसके बदौलत एमआई की टीम आईपीएल में एक बार फिर अपनी बादशाहत खड़ी कर सके। इसमें सबसे पहले क्विंटन डिकॉक का नाम नज़र में आता है, जो पहले भी मुंबई का हिस्सा थे और आने वाले मेगा ऑक्शन में डिकॉक के पीछे ज़्यादा टीमें नहीं दौड़ेंगी। ऐसे में फ्रेंचाइजी उन्हें वापस से अपने साथ जोड़कर दोबारा से रोहित के साथ डिकॉक की ओपनिंग जोड़ी बना सकती है। लेकिन ईशान किशन की गैर मौजूदगी में मुंबई को एक तीसरे ओपनर की भी तलाश होगी और फ़िलहाल के एस भरत को छोड़कर ऐसा कोई भारतीय नाम नज़र नहीं आता है। लेकिन भरत ने जिस तरह से विजय हजारे ट्रॉफी में प्रदर्शन किया है, उनकी पूर्व टीम आरसीबी भी उन्हें लेने के लिए ज़ोर आजमाइश करेगी। ऐसे में एमआई ऑस्ट्रेलिया के सफल टी कप्तान एरोन फिंच के नाम पर विचार कर सकती है, जो कि अच्छे विकल्प भी साबित हो सकते हैं। उसके बाद अपने मिडिल ऑर्डर को वापस से मज़बूत करने और सूर्य कुमार यादव का साथ निभाने के लिए मुंबई की नज़रें मनीष पांडे पर टिकी होंगी। एसआरएच से रिलीज़ कर दिए जाने के बाद मनीष पांडे ऑक्शन में कई टीमों के रडार पर होंगे और इस बार एमआई की टीम उन्हें अगर जोड़ने में कामयाब रहती है तो मिडिल ऑर्डर में खेलने के लिए पांडे एक बेहतर विकल्प हो सकते हैं। वहीं अब अगले सीज़न पोलार्ड पांड्या की जोड़ी शायद ही एक साथ खेलते हुए दिखेगी। ऐसे में लोअर मिडिल ऑर्डर में एमआई एक ऐसे भारतीय टैलेंट की खोज में रहेगा जो कि अंत के ओवर में तेज़ी से रन भी बना सके और दूसरी पारी में मैच खत्म करके वापस आ सके। इस कड़ी में मौजूदा फॉर्म को देखते हुए तमिलनाडु के विस्फोटक बल्लेबाज शाहरुख खान मुंबई की लिस्ट में सबसे ऊपर रहने वाले हैं। शाहरुख ने सैयद मुश्ताक अली और फिर विजय हजारे ट्रॉफी में तमिलनाडु के लिए कई मुकाबले अपने दम पर खत्म किए हैं, जिसे देखते हुए मुंबई इंडियंस शाहरुख खान पर एक बड़ा दाव खेल सकती है। और अब चूंकि दोनों पांड्या बंधु शायद ही अगले सीजन एमआई के साथ रहे, ऐसे में ऑक्शन में कृणाल पांड्या को वापस शामिल करने की कोशिश करेगी। अगर पांड्या को लेने में टीम कामयाब नहीं होती है तो फिर फ्रेंचाइजी वाशिंगटन सुंदर और कृष्णप्पा गौतम के नाम पर विचार कर सकती है। ये दोनों ही खिलाड़ी एक प्रॉपर स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर हैं। खासतौर से सुंदर पावर प्ले में भी गेंदबाजी कर सकते हैं और लोअर मिडिल ऑर्डर में काफी तेजी से रन बनाने में कामयाब हो सकते हैं। वहीं अगर तेज गेंदबाजी की बात करें तो जसप्रीत बुमराह का साथ निभाने के लिए मुंबई इंडियंस ऑक्शन में ट्रेंट बोल्ट और नाथन कुल्टर नाइल को वापस से शामिल करने की पूरी कोशिश करेगी। लेकिन जिस तरह से ट्रेंट बोल्ट का पिछला सीजन रहा है, उनके लिए कई टीमें बोली लगाने के लिए तैयार बैठी होंगी। ऐसे में कुल्टर नाइल मुंबई की टीम से फिर से खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। और इसके अलावा फ्रेंचाइजी की नजरें राजस्थान रॉयल्स के पूर्व गेंदबाज जोफ्रा आर्चर पर भी टिकी होंगी। इंग्लैंड का ये स्टार गेंदबाज फिलहाल अपनी चोटों से परेशान चल रहा है, पर आईपीएल में आर्चर कितने खतरनाक साबित हो सकते हैं ये किसी से छुपा नहीं है। और अगर मुंबई इंडियंस आर्चर को टीम में शामिल करने में कामयाब रह गई, फिर बुमराह और उनकी जोड़ी का सामना करना किसी भी टीम के लिए आसान नहीं रहेगा। वहीं आगामी ऑक्शन में मुंबई इंडियंस अपनी स्पिन विभाग को मजबूत करना चाहेगी, जिसके लिए फ्रेंचाइजी युवा राहुल चहर और ऑफ स्पिनर जयंत यादव को एक बार फिर अपने साथ जोड़ सकती है। वहीं दिग्गज स्पिनर युजवेंद्र चहल को टीम में शामिल करने की भी कोशिश करते हुए दिख सकती है। आपको बता दें, चहल ने आरसीबी में आने से पहले अपने आईपीएल करियर की शुरुआत मुंबई इंडियंस के साथ ही की थी। हालांकि चहल को तब ज्यादा मुकाबले खेलने का मौका नहीं मिला था और तब बहुत कम लोग ही उन्हें जानते थे, पर आज के समय में पूरे आईपीएल में चहल से बेहतर भारतीय लेग स्पिनर मुंबई को मेगा ऑक्शन में दूसरा नहीं मिलने वाला है। ऐसे में चहल एमआई के सबसे बेस्ट पिक साबित हो सकते हैं और फिर रोहित के नेतृत्व में मुंबई इंडियंस लीग में वापस से दुनिया हिलाने वाला काम 2022 के सीजन में भी करते हुए दिखाई दे सकती है। लेकिन आप सभी को क्या लगता है, मुंबई इंडियंस को आने वाली नीलामी में किन नामों पर विचार करना चाहिए? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और क्रिकेट से जुड़े ऐसे ही शानदार वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel cricket in India को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।